तो दोस्तों कैसे हो आप सभी लोग? I hope कि आप लोग एकदम ठीक होंगे। दोस्तों यार आज से बहुत सालों पहले सारे के सारे robots ने मिलकर हमारे voice town के लोगों को मारा। उन लोगों के अंदर हमारे rope Hero के पिताजी भी थे। ये सारे robots मिलकर rope Hero के पिताजी को मारकर पूरे voice town पर राज करना चाहते थे। यार rope Hero के पिताजी बहुत बचने की कोशिश किए, लेकिन यहाँ तक येलो ट्रांसफर ने भी rope Hero के पिताजी को मारने की कोशिश की। और दोस्तों वो दिन आ ही गया जब पूरे voice town पर बड़े बड़े robots का राज हो गया। यहाँ तक कि पुलिस स्टेशन पर भी भाई एयरक्राफ्ट जैसे बड़े robots ने कब्जा कर लिया। पुलिस वाले भी भाई उनका कुछ नहीं कर पा रहे थे, बेचारे पुलिस वाले भी नहीं कर पा रहे थे और ऐसा कोई हीरो भी नहीं था जो इन robots को रोक सके। वो एक एक गाड़ी के अंदर सभी की तलाशी ले रहे थे और जिस गाड़ी के अंदर कोई हीरो बचा वो उनको मौत के घाट उतार दे रहे थे। दोस्तों robots ने मिलकर बहुत सारे लोगों का कत्ल कर दिया, लेकिन भाई अब उन सभी की मौत का बदला लेने के लिए rope Hero आ चुका है। इसी कारण दोस्तों rope Hero ने iron man की ड्रेस भी परचेज कर ली है। अब दोस्तों उन सभी की बैंड बजने वाली है जिन्होंने rope Hero के पिताजी को मारा और voice town के बेकसूर लोगों को मारा। चलो दोस्तों उन सभी को ढूंढते हैं और उन सभी robots का खात्मा करते हैं। तो दोस्तों हमारे iron man को एक रोबोट तो मिल गया है और उसका नाम है ग्रीन transformer. चलो भाई उसको तो सबसे पहले मारते हैं क्योंकि भाई इसने सबसे ज़्यादा लोगों को मारा है। लेकिन भाई इसने तो पुलिस वालों को ही खरीद लिया। ये देखो भाई पुलिस वाले इसकी सिक्योरिटी कर रहे हैं। यार ये कब से इसकी सिक्योरिटी करने लगे, लगता है कि मेरे को अभी तो यहाँ से जाना पड़ेगा। वो भाई वो भी जग चुका है भाई, यानी उठ चुका है वो भी। अभी वो rope Hero के ऊपर भी हमला करेगा। अरे भाई जाने दो, जाने जाने दो। ओ भाई इन्होंने तो भाई iron man को ही जेल में डाल दिया। यार ये पुलिस वाले भी उस रोबोट के चमचे हैं, लेकिन आज दुनिया की कोई भी ताकत हमारे iron man को नहीं रोक सकती। तो यार ये जेल तो क्या लगेगा। चलो भाई जेल को तोड़ने की कोशिश करते हैं। क्या दोस्तों iron man जेल को तोड़ सकता है? ओ भाई जेल तो टूटने वाला है और ये टूट भी गया। चलो भाई फटाफट चलते हैं बाहर और यार उस ग्रीन ट्रांसफर को सबसे पहले मारेंगे क्योंकि उसी की वजह से हमारा iron man जेल के अंदर आया है ना। चलो भाई फटाफट चलते हैं और अभी ये पुलिस वाले की गाड़ी ही लेके चलता हूँ ताकि पुलिस वाले मेरे को रोकेंगे तो नहीं ना। चलो भाई फटाफट चलते हैं और किसी भी पुलिस वाले को अभी तक खबर नहीं हुई कि हमारा rope Hero जेल को तोड़कर भाग चुका है, यानी कि iron man. तो दोस्तों फटाफट चलते हैं और बिना टाइम वेस्ट किए उस सबसे पहले उस ग्रीन transformer को ढूंढेंगे। यार ऐसे तो पता नहीं वो कब मिलेगा। हाँ दोस्तों यार हम इस कार से नहीं ढूंढ पाएंगे क्योंकि वो पता नहीं कहाँ पे होगा। तो दोस्तों यार अभी फ़िलहाल हम आ चुके हैं voice town की सबसे ऊंची बिल्डिंग पे और मेरे सामने है हेलीकॉप्टर। हाँ दोस्तों हेलीकॉप्टर में बैठकर हम उसको आसानी से ढूंढ सकते हैं और इस हेलीकॉप्टर में बहुत ही खतरनाक मिसाइलें हैं। हाँ दोस्तों ये मिसाइलें उस ग्रीन ट्रांसफर के टुकड़े टुकड़े कर देगी। दोस्तों ग्रीन transformer के मरने के बाद में ये लड़ाई महायुद्ध हो जाएगी क्योंकि भाई उसके साथी भी आ जाएंगे ना। येलो ट्रांसफर हो गया, एयरक्राफ्ट हो गया और बहुत सारे बड़े बड़े रोबोट सारे के सारे iron man के पीछे होंगे iron man को मारने के लिए।
क्या दोस्तों यार iron man उनसे बच पाएगा? लेकिन दोस्तों हमें उनको भी मारना है ना। यार हम एक बहुत ही खतरनाक जाल बिछाएंगे जिसमें सारे के सारे robots वापस से यानी वो हो जाए कचरा कचरा बन जाएंगे। voice town के लोगों ने उन robots को अपनी रक्षा के लिए बनाया था, लेकिन भाई वो तो रक्षा नहीं भक्षक बन चुके हैं, यानी voice town के लोगों को ही मार रहे। यार मैं सबसे पहले उस ग्रीन ट्रांसफर को बिल्कुल नहीं छोड़ने वाला। पता नहीं बाकी के robots तो पता नहीं कहाँ पे होंगे और वो सारे के सारे एक साथ भी हो सकते हैं ना। तो भाई फटाफट चलते हैं, वो यहीं कहीं पर होगा यार। और यार यहाँ पे यार उसके साथ में पुलिस वाले नहीं हो तो यार उसको मारना आसान हो जाएगा ना। यार पिछली बार तो पुलिस वाले थे तो यार हमें पकड़ लिया था, लेकिन अभी वो मेरे को दिख चुका है यार। लेकिन मैं इसके नीचे से कैसे जाऊँ? ओ यार हमारा हेलीकॉप्टर कहीं फंस ना जाए। ओ ये तो फंस गया फंस गया। ओ भाई निकल तो गया, वैसे हमारा हेलीकॉप्टर भी डैमेज हो गया, इसके अंदर से तो धुआं निकलने लग गया। चलो भाई ग्रीन ट्रांसफर तो दिख चुका है और वो इस बार अकेला है। भाई तू इस बार बिल्कुल नहीं बचने वाला। दोस्तों उसको मैं तड़पा तड़पा के मारने वाला हूँ। चल भाई यार इसने हमारे लोगों को मारा था ना। और अभी दोस्तों हमारे सारे के सारे robots इसलिए भाग चुके हैं क्योंकि हमारे साथ में म्यूटेंट सुपर हीरो अब इस voice town में पैदा हो चुके हैं, इसलिए यार ये robots कुछ नहीं कर पाएंगे हमारा। चल भाई ग्रीन ट्रांसफर रुक जा, अभी दिखा तेरी औकात, तेरी सेना कहाँ पे है भाई। बाकी सारे robots को भी बुला ले क्योंकि आज हमारे पास में बहुत ज़्यादा पावरफुल सूट है। चल भाई बुला ले क्योंकि आज तेरी मौत होने वाली है इस voice town में। और भाई तू कुछ नहीं कर सकता, मैं तेरे ऊपर बैठूंगा, तेरे ऊपर तेरे को चलाऊं भी भाई। अभी रुक जा तू, रुक जा, तू कुछ नहीं कर सकता। और दोस्तों ये कुछ भी नहीं कर रहा है यार। अभी बता तेरी औकात क्या है यार, सबको बुला ले, तेरे पास में जितने भी रोबोट सबको बुला ले, तू मेरा कुछ नहीं कर सकता। कुछ करेगा क्या दोस्तों? ये भड़क चुका है और अब ये उठ चुका है यार, लगता है इसको कुछ ज़्यादा ही मैंने सुना दिया। दोस्तों ये ग्रीन transformer कितना पागल है यार, ये मेरे जाल में फंस चुका है और ये रोबोट भी बन चुका है। और भाई अभी मैं इसको मारने वाला हूँ। चल भाई यार इसको पंखुड़ियों से काट दूँ क्या मैं? यार वैसे काटेंगे नहीं इसको तो हम तोप से उड़ाएंगे यानी मिसाइल से उड़ाएंगे। यार फिर हेलीकॉप्टर किस लिए मैं लेके आया हूँ? आजा भाई आजा, पकड़ पकड़ मेरे को पकड़। दोस्तों ये मेरे को पकड़ने की कोशिश कर रहा है लेकिन ये मेरे को नहीं पकड़ पा रहा है। चल भाई पकड़ पकड़ तो यार। ओ भाई ये तो एक के अंदर ही मर गया यार, मर गया क्या? ये तो इतना कमज़ोर। ओ दोबारा से उठ गया। चल भाई पकड़ पकड़ यार, इसको मैं इस हेलीकॉप्टर की पंखुड़ियों से काट देता हूँ। हाँ दोस्तों यार तब ये मरेगा, इसकी टुकड़े टुकड़े कर देता हूँ। ओ यार फिर से मिसाइल छोड़ दी और ये फिर से उठ गया। इस बार इसको काट देता हूँ, काट देता हूँ और ये पंखुड़ियों से कट चुका है दोस्तों। क्या ये मर गया? यार मेरे को नहीं लगता। ओ दोस्तों वो तो मर चुका है और हमारा हेलीकॉप्टर भी उसने बहुत ज़्यादा डैमेज कर दिया। और ये देखो भाई धुआं ही निकल रहा है इसके अंदर से तो।
और बाकी के robots को ढूँढने के लिए चलते हैं। चलो भाई वो कहाँ पे मिलेंगे? मेरे को पता है कि वो कहाँ पे मिलेंगे, वो एक झुंड बना के बैठे होंगे कहीं पर। हाँ दोस्तों, वैसे हमारे सुपर हीरो म्यूटेंट उनका पता लगाने के लिए गए हुए हैं। तो दोस्तों आप ये video यहाँ तक देख ही रहे हो तो भाई प्लीज़ प्यारा सा लाइक और प्यारा सा सब्सक्राइब भी कर दीजिए। यार दोस्तों आप लोग बाद में भूल जाते हो यार सब्सक्राइब करना, यार फटाफट से सब्सक्राइब कर दो और अपना नाम कमेंट में ज़रूर बता देना, क्योंकि नेक्स्ट video में मैं आप लोगों को शूट आउट देने वाला हूँ। चलो भाई फटाफट से जल्दी जल्दी अपने नाम लिखो कमेंट में और फिर आप लोगों को मिलेगा नेक्स्ट video में शूट आउट। तो भाई दोस्तों फटाफट ये तो यहाँ पे खड़ा कर देते हैं या रिपेयर के लिए, ये थोड़ी देर के बाद में अच्छा हो जाएगा ये हेलीकॉप्टर। और दोस्तों फटाफट से सब्सक्राइब तो कर लो ताकि हमारा नेक्स्ट पार्ट आपके पास में बहुत जल्द आए। हाँ दोस्तों, और इन सभी robots को तो हम मज़ा छकाएंगे नेक्स्ट पार्ट में। ये लाल वाला रोबोट और ये सबसे बड़ा एयरक्राफ्ट रोबोट, इसको भी हम मज़ा चखाएंगे। हाँ दोस्तों ये तो काम से गया, इसका मतलब यार, लेकिन ये बहुत ज़्यादा बड़ा है ना। और ये येलो ट्रांसफ़र ये भी बहुत ज़्यादा बड़ा है। लेकिन दोस्तों यार सबसे खतरनाक तो इसके अंदर एयरक्राफ्ट होने वाला है, क्योंकि उसके अंदर मिसाइल भी है, सब कुछ है भाई। लेकिन दोस्तों आपको बिल्कुल भी फिक्र करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि वो सब एक रोबोट है और हमारे पास में है एक पावरफुल iron man का सूट जो कि उन सभी की तबाही कर सकता है, बोले तो उन सबको मार सकता है आराम से। बोलो टिप्सन भाई, आपको क्या लगता है कि मैं उनको मार सकता हूँ?
rope Hero तू अकेला थोड़ी है, तेरे पिताजी तो फिर भी अकेले थे, लेकिन हम सब लोग तुम्हारे साथ में हैं। voice town में अब robots का नहीं, अब हमारा राज होगा।
दोस्तों टिप्सन भाई तो एकदम सही बोल रहे हैं, क्योंकि भाई rope Hero के पिताजी के साथ में तो कोई भी नहीं थे, लेकिन हमारे rope Hero के साथ में तो म्यूटेंट सुपर हीरो टिप्सन भाई, यार बहुत सारे हीरोज हैं जो rope Hero के साथ में है। मैं मानता हूं कि पुलिस वाले हमारे साथ में नहीं है, लेकिन यार इनको ठीक से समझाने पर पुलिस वाले भी हमारी टीम में हो जाएंगे। हाँ दोस्तों यार, तो दोस्तों यार नेक्स्ट पार्ट में बहुत ज़्यादा मजा आने वाला है। और पुलिस वालों फटाफट से स्टार्ट करो भाई कार, हमें अपने घर पे भी जाना है ना। तो दोस्तों मिलेंगे नेक्स्ट video में, तब तक के लिए बाय बाय।